हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले कुछ सम सॉल्व करेंगे accounting Equation के। अच्छा, accounting Equation क्या होता है ये हम लोगों ने पहले basics of accountancy में डिटेल में समझ लिया है, ठीक है। इस पूरी वीडियो सीरीज में हम लोग यही करने वाले हैं, accounting Equation के सम्स, जर्नल के सम्स, लेजर के सम्स और बहुत सारे कंसेप्ट और उसके साथ साथ उसके सम्स, तो हमारी प्रैक्टिस भी होती जाएगी। चलिए सबसे पहले थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं accounting Equation क्या था। Capital plus liability is equal to total liability, या फिर बोल सकते हैं टोटल asset. हम लोगों ने ऐसे लिखा था, capital plus liability is equal to asset. उसके बाद capital का ही दूसरा नाम है owners equity. External liability is equal to total liability is equal to total asset. Second है income minus expenses equal to profit. ये तो एकदम सीधी सी बात है भाई, कमाई में से खर्चे माइनस करोगे तो वो प्रॉफिट हो जाएगा। उसके बाद है opening capital plus additional capital minus drawing minus capital withdrawn plus profit is equal to closing capital. अरे भाई ये क्या है, देखो ध्यान से, फॉर्मूला सिर्फ दिख रहा है बड़ा है बट इतना है नहीं, देखो ध्यान से। जैसे मान लो एक व्यक्ति है जिसका नाम है राम। अब राम ने क्या किया, राम ने बोला कि भाई मैं बिजनेस स्टार्ट करना चाहता हूँ, और उसको बिजनेस स्टार्ट करने के लिए उसने सोचा कि भाई कम से कम पचास हज़ार रुपये लगेंगे। ठीक है भाई, अब पचास हज़ार रुपये जब लगेंगे तो उसको तो घर से लाने होंगे। तो राम ओपनिंग capital राम के लिए बोल सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। ये हो गई उसकी ओपनिंग capital कि भाई वो कितने रुपए ला के उसने बिजनेस स्टार्ट किया। उसके बाद एक महीने बाद पता चला भाई पैसे तो और लाने होंगे, तो उसको बोलते हैं एडिशनल capital, यानी कि मान लेते हैं वो दस हज़ार रुपये और लाया घर से। कितने हो गए, पचास और दस साठ। अब मानो दो चार महीने तक बिजनेस किया, उसके बाद उसे कुछ रुपयों की ज़रूरत पड़ गई, घर पे रुपए ले जाने हैं, तो मान लेते हैं कि पाँच हज़ार रुपये ही विड्रू, मतलब कि वो धंधे में से निकाल के ले गया पाँच हज़ार रुपये, क्योंकि भी उसको ज़रूरत पड़ गई। तो माइनस ड्राइंग कर दो, क्योंकि भाई वो पाँच हज़ार रुपये ले गया। माइनस capital विड्रॉन कब कहते हैं कि जब आप मूल पैसे में से कुछ पैसे निकाल के ले जाते हो। हमारे एग्जांपल में capital है फिफ्टी और टेन सिक्सटी। देखो ड्राइंग का मतलब होता है जो प्रॉफिट कमाया उसमें से अगर पैसे निकाले तो ड्राइंग। capital विड्रॉन का मतलब होता है जो मेन पैसे थे जो हमने धंधे के टाइम लगाए थे, अगर उसमें से कुछ रुपए निकाल रहा हूँ तो उसको बोलते हैं capital विड्रॉन। मान लेते हैं capital विड्रॉ किया दस हज़ार रुपये, ये तो हो गया capital विड्रॉ। उसके बाद जितना प्रॉफिट कमाया वो ऐड करना है। मान लेते हैं पूरे साल में बारह हज़ार रुपये का प्रॉफिट कमाया, तो फिर भाई बारह हज़ार रुपये ऐड कर दो। ऐसे बिजनेस चलता है। ये उसके capital का कैलकुलेशन है, किसके, राम का। तो भाई राम के पास क्लोजिंग capital कितनी होगी, fifty thousand plus ten minus ten, fifty plus twelve, sixty two minus five, fifty seven thousand. हम इस पे बहुत सारे सम्स करेंगे, एकदम आसानी से सब कुछ समझ में आ जाएगा, टेंशन मत लेना। चलो कैप्सूल नंबर वन, एकदम आसान है। Capital of the business is eighty thousand, ठीक है भाई, liability is thirty five thousand, total asset बताने हैं। देखो तो पहला फॉर्मूला ऐसा ही लिखा हुआ है, यानी कि अगर मैं capital प्लस liabilities लिखता हूँ वही मेरा टोटल asset होता है, ठीक है। अब capital कितना है आपका हो गया सर एट्टी थाउजेंड, liability कितना है थर्टी फाइव थाउजेंड, तो ये कितना हो गया एक लाख पंद्रह हज़ार। एकदम सिंपल सी बात है, capital plus liability is equal to total asset. अच्छा चलो आगे बढ़ते हैं। Ram started business with capital of sixty thousand on first April and earned an income of rupees thirty thousand and incurred expenses of rupees twelve thousand. Find the capital balance on thirty first March twenty twenty three. अब क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है कि भाई फर्स्ट अप्रैल को capital था सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। देखो एकदम ध्यान से समझना, यहाँ से हम लोग का स्टार्ट हो जाएगा कि बिजनेस कैसे चल रहा है। देखो मान लो ये डेट है हमारे पास फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी टू और बिजनेस कहाँ तक चलेगा थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। क्यों? क्योंकि भाई हिंदुस्तान में अकाउंटिंग ईयर फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक का माना जाता है, ठीक है। बाकी फॉरेन कंट्रीज में देखोगे यूरोपियन यूनियन में, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, वो लोग फर्स्ट जनवरी से थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक मानते हैं, बट हमारा ईयर है फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च, ठीक है। चलो भाई अब इसके बाद क्या है, फर्स्ट अप्रैल 2022 में Ram started business with capital of rupees sixty thousand. तो भाई यहाँ पर राम के पास, राम ने स्टार्ट किया बिजनेस साठ हज़ार रुपये से, very good. Earned an income of thirty thousand, यानी कि भाई देखो पूरे साल धंधा किया, पूरे साल धंधा किया ना, तो पैसे कमाए कितने, तीस हज़ार। और बोल रहा है इनकर्ड एक्सपेंसेस of ट्वेल्व थाउजेंड, तो यानी कि भाई एक्सपेंस माइनस कर दो, कमाए उसमें से माइनस कर दो। अब पूछ रहा है कि भाई फिर find the capital balance on thirty first March. भाई यहाँ तक जब राम पहुंचा, पूरा साल खत्म किया, धंधा खत्म किया, तब राम के पास कितने पैसे थे? आप लोग बोलोगे इससे आसान तो कुछ हो ही नहीं सकता। चलो भाई तो कैसे पता चलेगा? आप बोलोगे भाई ये सिक्सटी प्लस थर्टी में से ट्वेल्व माइनस कर दो तो आ जाएगा। बस उसी को फॉर्मूला में लिख रहा हूँ। ओपनिंग capital कितना था? सिक्सटी, ठीक है, ओपनिंग capital प्लस भाई इनकम कितनी, प्लस इनकम, एक्सपेंस कितना, माइनस एक्सपेंस। हम लोगों ने इसी को फॉर्मूला में प्रॉफिट नाम से लिख दिया है। देखो हम लोगों ने यहाँ पे क्या लिखा था, प्रॉफिट, बस वो प्रॉफिट ही है। देखो हम लोगों ने यहाँ पे ये यही चीज़ सीखी है कि प्रॉफिट क्या होता है, इनकम माइनस एक्सपेंसेस होता है। बस मैंने यहाँ पे प्रॉफिट डायरेक्ट लिखने की जगह इनकम माइनस एक्सपेंस लिख दिया है, ये है मेरा प्रॉफिट ही, ठीक है। चलो भाई अब जब मैं इन तीनों को ऐड और सब्ट्रैक्ट कर दूंगा एक्सपेंस को, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, मेरे पास आ जाएगा क्लोजिंग capital, कि भाई मेरे पास साल के अंत में कितने रुपए बचे या राम के पास कितने रुपए बचे। ओपनिंग capital साठ हज़ार प्लस इनकम तीस हज़ार माइनस एक्सपेंसेस बारह हज़ार, तो मेरे पास बच जाएंगे सेवेंटी एट थाउजेंड रुपीज़। बात आ गई समझ में? चलो भाई, यानी कि राम के पास जो उसने बिजनेस स्टार्ट किया सिक्सटी थाउजेंड से, वो साल के अंत तक उसके पास seventy eight thousand rupees total हो गए। ठीक है, आगे बढ़े, देखो On 1st April 2020, the capital is rupees 5 lakhs, creditors are three lakh thirty thousand, revenue earned is 1 lakh fifty, expense incurred is 70 and stock at the end is 60,000. ठीक है भाई, total asset on thirty first March calculate करने, ध्यान से देखो, ये है फर्स्ट अप्रैल 2020 और ये है आपके पास थर्टी फर्स्ट मार्च 2021। ठीक है, एक अप्रैल को बोल रहे हैं भाई आपके पास capital है पाँच लाख रुपए, आपके पास क्रेडिटर है तीन लाख तीस हजार रुपए। ठीक, अब बोल रहे हैं कि आपके पास रेवेन्यू अर्न्ड है rupees one lakh fifty, expense incurred है सेवेंटी। तो भाई अगर रेवेन्यू और एक्सपेंस इतना है तो क्या मैं इनकम बता सकता हूँ कितनी है? ध्यान से देखो, पूरा साल चला, रेवेन्यू कितना कमाया, plus one lakh fifty thousand, expense कितना गया, माइनस सेवेंटी थाउजेंड, हो गया भाई पूरा साल ख़त्म। मुझे क्या टोटल capital निकालनी है थर्टी फर्स्ट मार्च को? नहीं, मुझे टोटल capital नहीं निकालनी, मुझे क्या निकालना है, टोटल asset निकालना है। तो भाई टोटल asset निकालने के लिए ना सबसे पहले तो आपको पहले दिन का asset निकालना होगा। तो पहले दिन का asset कैसे निकालोगे? Capital plus liability is equal to asset. Capital कितना है, पाँच लाख प्लस तीन लाख तीस हज़ार is equal to eight lakh thirty thousand, आठ लाख तीस हज़ार रुपये। ये सब कब है? ये सब है अपना फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी को। ठीक है भाई, एक अप्रैल को मेरे पास asset थे आठ लाख तीस हज़ार रुपये के। उसके बाद मैंने पूरे साल में ना वन लाख फिफ्टी कमाए, सेवेंटी थाउजेंड कमाए। तो भाई thirty first March twenty twenty one को मैं क्या लिखूंगा? मैं लिखूंगा thirty first March twenty twenty one total asset is equal to first day asset कितने थे, एट लाख थर्टी थाउजेंड, कमाया कितना, one lakh fifty thousand minus seventy thousand, भाई कितना आ जाएगा, नौ लाख दस हज़ार। अरे बात आ गई समझ में, एकदम आसान कि भाई आठ लाख तीस हज़ार का तो asset था ही, फिर एक साल में इसको अगर आप लोग टोटल करोगे तो ये टोटल आएगा आपके पास अस्सी हज़ार। तो ऐसे सोचो एट लाख थर्टी थाउजेंड से बिजनेस स्टार्ट हो गया था, तब इतने asset थे, एटी थाउजेंड कमाया तो टोटल asset कितने हो गए, नाइन लाख टेन थाउजेंड। चलें आगे, देखो अब क्वेश्चन नंबर four क्या बोल रहा है? Ram started business on first April with the capital of one lakh fifty. Thirty first March the assets are this and the capital is this and the liabilities are two lakh. Find the capital on thirty first March and the profit earn during the year. देखो बहुत आसान है, ये नंबर लाइन बना लेने का हर बार। First April twenty twenty two, thirty first March twenty twenty three. ये हमारी टाइमलाइन ना बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी कभी भी डेटा को समझने के लिए, क्योंकि आगे आगे डेटा बहुत ज़्यादा आएगा। तो भाई पहले दिन capital कितना है? पहले दिन का capital है मेरे पास वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च मेरे पास क्या क्या दिया हुआ है? asset दिया हुआ है तीन लाख रुपए का और liability दी है दो लाख रुपए की, टू लैक्स। नाउ ये तो हो गई asset और liability के बाद हम लोग को क्या पता लगाना है? Find the capital on thirty first March twenty twenty three. अरे बहुत आसान है, आप लोग को तो फॉर्मूला भी याद होगा। थर्टी फर्स्ट मार्च के दिन हम लोग को पता है कि भाई capital plus liability is equal to asset, ठीक है। capital ही निकालना है तो ये तो हमें पता नहीं, liability पता है दो लाख रुपए, asset है तीन lakh, therefore capital is equal to one lakh. बात समझ में आ गई, एकदम आसान। चलो भाई capital तो निकल गया, प्रॉफिट कैसे निकालेंगे? अब ध्यान से सोचो यार, साल के अंत में कितना capital था? एक लाख रुपए। साल स्टार्ट कितने से किया? एक लाख पचास हजार, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो एक बात बताओ, मैंने प्रॉफिट कमाया है या मुझे लॉस हुआ है? आप लोग कहोगे ये तो लॉस है, बिजनेस स्टार्ट वन लाख फिफ्टी थाउजेंड के साथ किया और बचे हैं वन लाख, तो ये तो लॉस है। मैंने कहा कितने का लॉस? कहते फिफ्टी थाउजेंड। एकदम सही। देखो therefore loss during the year is equal to capital कितना था? वन लाख फिफ्टी, तो आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो closing capital minus opening capital, this is one lakh minus one lakh fifty, तो this will be your fifty thousand loss. तो loss during the year is rupees fifty thousand. बात समझ में आ गई भाई, ये हमारा लॉस है। चलो आगे बढ़े। State increasing and decreasing of asset and liability. देखो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ध्यान से देखना।
अब देखो परचेज्ड फर्नीचर फॉर कैश, ध्यान से देखो हर स्टेटमेंट में ना एक asset, दो asset, नहीं तो एक liability, दो liability, हम लोग को आइडेंटिफाई करना है कौन सी चीज़ आ रही है, कौन सी चीज़ जा रही है। इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग ही बताना है। देखो परचेज्ड फर्नीचर, फर्नीचर क्या है मेरे लिए? asset. कैश क्या है मेरे लिए? कैश भी मेरे लिए asset है। तो मुझे एक बात बताओ, परचेज किया है फर्नीचर तो फर्नीचर इंक्रीज या डिक्रीज? आप बोलोगे परचेज किया है तो इंक्रीज हो रहा है, वेरी गुड। और कैश, कैश तो जा रहा है, मैं पेमेंट करूंगा तो फिर कैश क्या हो रहा है? डिक्रीज। हम लोग यहाँ पर इंक्रीज डिक्रीज इसलिए सीख रहे हैं क्योंकि अगला जो चैप्टर है, जर्नल है, लेजर है, वहाँ पर इंक्रीज और डिक्रीज की मदद से ही हम लोग आगे की जो मेन अकाउंटिंग है, क्या debit होता है क्या credit होता है, वो सब सीखेंगे, ठीक है। तो एकदम ध्यान से सीखना ये। चलो उसके बाद क्या है, परचेज्ड फर्नीचर ऑन credit. अब ध्यान से देखो ये क्या है, फर्नीचर खरीदा, ठीक है भाई, पहला asset हो गया मेरा, मैंने फर्नीचर खरीदा। ऑन credit का मतलब क्या है? ऑन credit का मतलब होता है मैंने उधार में खरीदा। सोचो जब भी मैं उधार में खरीदूंगा तो मेरा asset बढ़ेगा या liability? भाई liability बढ़ेगी तो दूसरी चीज़ है मेरे पास liability. यानी कि अगर मान लो मैं किसी से फर्नीचर उधार लाता हूँ तो मेरे घर में फर्नीचर तो आएगा, मगर उधारी भी तो आ गई, मुझे पैसे तो चुकाने होंगे। इसका मतलब मेरा asset तो इंक्रीज हुआ और मेरी liability भी इंक्रीज हो गई। बात समझ में आई? चलो भाई तीसरी बात, capital introduce by proprietor. Capital है पहली चीज और इंट्रोड्यूस्ड बाय प्रोपराइटर। अच्छा अगर उसने capital वो लेके आए, मान लेते हैं वो कैश ही लेके आया, ठीक है। capital इंट्रोड्यूस बाय प्रोपराइटर का मतलब क्या होता है कि धंधा करने के लिए वो पैसे लेके आया, भाई लाने ही होंगे, इसीलिए तो हम लोग उसको ओपनिंग capital बोलते हैं। जैसे राम पचास हज़ार या साठ हज़ार रुपये ओपनिंग capital थी उसकी, क्यों? क्योंकि भाई बिजनेस स्टार्ट करने के लिए लाया। हम लोग को कौन सी कौन सी चीज़ें देखनी है, asset और liability. अच्छा capital एक तरह की हमारे पास liability ही है, बिजनेस के हिसाब से सोचोगे तो capital है वो पैसा जो ओनर लेके आया, liability वो पैसा जो ओनर बाहर से लेके आया, लोन वगैरह, बैंक से लोन वगैरह, ठीक है। तो भाई capital लाया, capital बढ़ेगा, कैश लेके आया, कैश भी बढ़ेगा। बात समझ में आ गई? तो भाई दोनों इंक्रीज हो रहे हैं। चलो आगे, कैश क्या है मेरा? कैश भी मेरा asset ही है, और capital तो liability है इन नेचर, हम लोग उसको liability बोलते नहीं, बोलते capital ही है, नेचर liability का ही। Payment to creditors from cash. अच्छा तो पहला तो भाई क्रेडिटर हो गया। क्रेडिटर क्या होता है? liability. अरे भाई जिससे फर्नीचर उधार लाए थे वो मेरा क्रेडिटर ही है, उधार में लाया था, मेरी liability थी। और दूसरा क्या है? कैश है यहाँ पर, जिसका हमें ध्यान रखना है, कैश हमारा asset होता है, ये आपको पता ही है। ध्यान से देखो, पेमेंट कर दी क्रेडिटर। देखो पहले तो क्रेडिटर बढ़ गया था जब मैं उससे फर्नीचर उधार लाया, अब मैंने उसे सारे के सारे पैसे चुका दिए। अब जब मैंने उसे सारे के सारे पैसे चुका दिए तो मेरी liability कम हो गई, ठीक है भाई, तो liability हो गई कम।
और मैंने कैसे चुकाए पैसे, मैंने कैश दिया, तो भाई कैश भी हो गया कम। बात समझ में आ गई। चलो फिफ्थ पॉइंट बोलता है payment to creditor from bills payable और बिल्स पेबल एक्सेप्टेड। देखो बिल्स पे ना हमारे पास पूरा चैप्टर आएगा एक, मैं आपको बस एक छोटी सी यहाँ पे जानकारी दे देता हूँ। क्रेडिटर थे मेरे पास, वो लोग मुझसे बार बार रुपए मांग रहे थे, तो मैंने कहा भाई मेरे पास तो अभी रुपए है नहीं। अब वो लोग मानने को तैयार नहीं, तो मैंने क्या किया ना, मैंने उन लोग के लिए एक कॉन्ट्रैक्ट बनवा दिया और मैंने उसमें लिख दिया तीन महीने के बाद आप पूरा का पूरा पेमेंट ले जाना, और अगर ये कॉन्ट्रैक्ट मैं नहीं मानता हूँ तो देखो इस कॉन्ट्रैक्ट को देने का फ़ायदा क्या है कि वो अगले तीन महीने तक ना किसी भी बैंक में जाके भी ये कॉन्ट्रैक्ट बैंक वालों को दे के उनसे पैसे ले सकते हैं। ये इस कॉन्ट्रैक्ट की महत्वता है, मतलब ये इसका इम्पोर्टेंस है, इसलिए इस कॉन्ट्रैक्ट को हम लोग बोलते हैं बिल्स पेएबल। इसके बारे में बहुत डिटेल में हम लोग बात करेंगे आगे। चलो अभी के लिए इतना ही। हम लोग ये समझते हैं कि भाई क्रेडिटर तो ख़त्म हो गए क्योंकि हमने उनको बिल्स दे दिए, ठीक है। तो पहला था मेरे पास क्या, क्रेडिटर liability थी मेरी, मगर याद रखो जब मैंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया तो ये बिल्स पेबल मेरी liability हो गई, सेकेंड liability. इसका मतलब क्रेडिटर नाम की जो liability थी तो हो गई ख़त्म, बिल्स पेबल नाम की जो liability थी वो बढ़ गई। बात समझ में आई? चलिए भाई, कैश विड्रॉन बाय प्रोपराइटर। देखो ऊपर हमने क्या सीखा था, capital इंट्रोड्यूस्ड बाय प्रोपराइटर। अब क्या बोल रहा है कि कैश विड्रॉ कर लिया भाई प्रोपराइटर ने, इसका मतलब जब उसने विड्रॉ कर लिया तो कैश भी डिक्रीज हो जाएगा, और विड्रॉ किया तो उसने जो capital वो जो लेके आया था वो capital भी रिड्यूस हो जाएगी। भाई अगर पैसे लाओगे तो capital इंक्रीज, कैश इंक्रीज, पैसे अगर विड्रॉ कर लोगे तो capital भी डिक्रीज होगा और कैश भी डिक्रीज हो जाएगा, सिंपल सी बात है। अगला पॉइंट है conversion of partners loan into capital. देखो क्या हुआ, मान लेते हैं कि चार पार्टनर है ए बी सी और डी, ठीक है। ए के ए ने भी कुछ पैसे इन्वेस्ट किए, मान लेते हैं हज़ार रुपये, बी ने दो हज़ार, सी ने तीन हज़ार और डी ने चार हज़ार रुपये, ठीक है भाई। इतने इतने रुपए इन लोगों ने इन्वेस्ट किए। मान लो कि ए ने ना अपने बिजनेस को लोन भी दिया है, मान लेते हैं टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का, ठीक है। अब बिजनेस जो है ना, बिजनेस में इतनी ताकत ही नहीं है कि अब वो उसका लोन चुका सके, तो फिर सारे पार्टनर्स ने मिलने मिलके ए को क्या ऑप्शन दिया, ए को ऑप्शन दिया कि भाई देख तूने अभी तक ये जो लोन दिया हुआ था ये लोन तो हम लोग चुका नहीं सकते, तो एक काम करते हैं इस लोन को तेरे capital में ही ऐड कर देते हैं, तो तू तेरा और इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगा फर्म के अंदर, ठीक है भाई। तो फर्म के अंदर तेरी जो मालकियत है, ओनरशिप है, वो बढ़ जाएगी। ए भी मान गया, तो हुआ क्या, उसके बाद जो बैलेंस हो गया था वो हो गया तीन हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार। बात समझ में आ गई। ऐसे ही इसको बोलते हैं conversion of partners loan into capital. अच्छा भाई पार्टनर्स लोन क्या था, liability थी, और capital तो capital है ही, इसका मतलब पार्टनर्स लोन liability डिक्रीज हुई और capital क्या हुई, इंक्रीज। बात समझ में आ गई, आगे बढ़े। चलो अब कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो ये चैप्टर हमें सिखाना चाह रहा है। देखो, प्रिपेयर दी accounting equation, क्या बोल रहा है ये क्वेश्चन देखो। हरी टेक्सटाइल्स है भाई, Hari commenced business with cash of ten thousand and a cheque of rupees fifty thousand. चलो यहीं चलते हैं। Hari commenced business with cash of ten thousand and a cheque of fifty thousand. अच्छा, दो चीज़ें लेके आया वो, एक तो कैश लाया और दूसरा क्या लाया, चेक। तो भाई पहली चीज़ तो वो लाया कैश, दूसरा क्या लाया, चेक। चेक लाया तो मैं सीधा सीधा बैंक account लिख दूं क्या, कि भाई बैंक account में रुपए लेके आया, ठीक है भाई। और वो लेके आया तो बढ़ेगा क्या, उसका capital ही बढ़ेगा, ओके। तो एक बात बताओ, कैश कितना लाया, दस हज़ार लाया, बैंक में पैसे कितने लाया, पचास हज़ार, फिफ्टी थाउजेंड। तो टोटल capital कितना हो गया, टोटल capital हो गया सिक्सटी थाउजेंड। देखो एक बात समझो, ये दो साइड्स है हमारे पास, ठीक है, पहली है asset और दूसरी है capital प्लस liability. कोई भी एंट्री हम लोग पास कर रहे हैं, कोई भी equation हम लोग बना रहे हैं, हमेशा हमेशा याद रहे दोनों साइड हमेशा टैली हो गई। देखो टेन प्लस फिफ्टी सिक्सटी, यहाँ पर भी सिक्सटी टैली हुआ। चलो आगे बढ़े, आगे बोल रहा है purchase machine for cash of fifteen thousand. देखो मशीन परचेज की तो मशीन आ गई, ठीक है, लिख देता हूँ यहाँ पर, मशीन मेरा asset ही है, मशीन आ गई। कितने की आई भाई मशीन? भाई मशीन आई है पंद्रह हज़ार की, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, आपने मशीन उधार में खरीदी क्या? नहीं सर, मशीन उधार में क्यों खरीदी, हमने पैसे दिए। कितने पैसे दिए? पंद्रह हज़ार, फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है। तो कैश में से माइनस कर देता हूँ फिफ्टीन थाउजेंड। बात समझ में आ गई। अच्छा आप लोग बी को ए से या सी से लिंक करने की कोशिश मत करना, क्योंकि जैसे अभी डाउट आ जाएगा दिमाग में कि भाई यहाँ पर तो दस हज़ार रुपये ही है, तो आपने पंद्रह हज़ार रुपये कैसे खर्चे, ये सिर्फ ट्रांजैक्शन लिखे गए हैं आपको समझाने के लिए, ठीक है। चलो पंद्रह हज़ार रुपये खर्च कर दिए। अब ध्यान से देखो, इस साइड में क्या है, जीरो इफेक्ट हो जाएगा, फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन, और इस साइड में भी जीरो ही है। याद रहे इफेक्ट हमेशा इक्वल होना ही चाहिए। अब सी क्या बोल रहा है, purchase goods from Mohan rupees five thousand on credit. इसका मतलब मैं बोल सकता हूँ भाई स्टॉक बढ़ गया मेरा, ठीक है भाई, लिख देता हूँ यहाँ पर स्टॉक, या फिर आप इसको क्या बोल सकते हो, इन्वेंट्री। तो फिर आप बोलोगे कि भाई स्टॉक तो बढ़ गया, कितने से बढ़ा, पाँच हज़ार से। एक बात बताओ तो, आपने पैसे चुकाए? नहीं सर। सर पैसे तो नहीं चुकाए, हम लोग तो मोहन से लेके आए थे उधार। मोहन से उधार लेके आए तो मोहन आपका क्या बन जाएगा सर, मोहन हमारा बन जाएगा liability. देखो तो liability में नाम लिख देता हूँ क्रेडिटर्स। हम लोग क्रेडिटर लिखते हैं, मोहन वगैरह नहीं लिखते, क्योंकि फर्म बहुत लोगों से माल खरीदता है। अब मोहन, सोहन, टोहन लिखने जाओगे तो पूरी लिस्ट ही भर जाएगी। मैं बस हमारे जानकारी के लिए समझ के लिख देता हूँ यहाँ पर कि हम लोग यहाँ पर मोहन की बात कर रहे हैं, ठीक है।
तो भाई पाँच हज़ार के गुड्स बढ़े वो तो मैंने लिख दिए, और पाँच हज़ार की liability भी तो बढ़ी, तो वो लिख दो यहाँ पर पाँच हज़ार। सरल सी बात है, आगे बढ़े। देखो sold goods costing rupees ten thousand at rupees thirteen thousand, out of which only nine thousand are received in cash. इसका मतलब क्या है, देखो बहुत आसान है, एकदम ध्यान से सोचो। मेरे गोडाउन में दस हज़ार का माल पड़ा था, ठीक है, मैंने वो बेच दिया। तो भाई सबसे पहले तो मैं ये लिख देता हूँ कि भाई मेरा स्टॉक दस हज़ार से कम हो गया, एकदम सिंपल, दस हज़ार से कम हुआ। मैंने बेचा कितने में, तेरह हज़ार में, तो मुझे कितना प्रॉफिट हुआ? आप बोलोगे सर तीन हज़ार रुपये प्रॉफिट। याद रखो हम लोग प्रॉफिट कहाँ ऐड कर रहे थे, ऊपर सम्स में हमने देखा था capital में प्रॉफिट ऐड करते हैं, तो भाई ठीक है प्लस थ्री थाउजेंड। बात समझ में आई भाई, तीन हज़ार रुपये मैंने ऐड कर दिए, out of which only rupees nine thousand are received in cash. इसका मतलब भाई कैश तो मेरे पास नौ हज़ार ही आया, तो भाई कैश में लिख देता हूँ प्लस नाइन थाउजेंड, ठीक है। कैश दिख रहा है ना ऊपर, कैश वाली लाइन में फर्स्ट लाइन ही है, कैश में नौ हज़ार आ गए। अब आप बोलोगे सर आपकी सेल तो तेरह हज़ार रुपये की थी, आपको नौ हज़ार रुपये मिले, बाकी चार हज़ार का क्या हुआ? बाकी चार हज़ार वो बोल रहा है कि मैं बाद में दूंगा, इसका मतलब हमने उसे उधार दिया है, हमने उसे उधार दिया है, तो वो हमारा क्या बनता है, डेटर, यानी कि वो हमारा asset बनता है, क्योंकि मुझे तो उससे पैसे लेने हैं भाई, मेरे लिए तो अच्छी बात ही है, तो वो मेरा asset बनेगा। अच्छा, जब मैं उधार लाया था मोहन से, मोहन क्या बना था मेरा, क्रेडिटर। अब मैंने उधार दिया है तो अब क्या बनेगा, डेटर। तो भाई डेटर का नाम तो नहीं दिया अपने डी पार्ट में, सीधा सीधा लिख देते हैं डेटर। भाई कितने पैसे लेने बाकी हैं उससे, आप बोलोगे भाई चार हज़ार लेने बाकी है, तो ठीक है लिख देता हूँ मैं यहाँ पे चार हज़ार, ठीक है। दोनों साइड का टोटल देखो, यहाँ पर कितना दिया है, nine plus four thirteen, thirteen minus ten three, और यहाँ पर भी थ्री हो गई दोनों साइड। बात समझ में आई? हमेशा हर एंट्री में टैली होगा, होगा, होना ही होगा, नहीं तो आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े, देखो withdraw money for personal use. भाई withdraw money for personal use कितना विड्रॉ किया ये तो बता। हाँ, हरी ने विड्रॉ किया है दो हज़ार रुपये, तो भाई दो हज़ार रुपये अगर विड्रॉ किया है तो कैश भी कम हो जाएगा दो हज़ार। हाँ भाई कैश कम हो जाएगा और उसका capital भी कम हो जाएगा दो हज़ार, तो यहाँ पे लिख दूंगा माइनस टू थाउजेंड। बात समझ में आ गई, दोनों साइड हो गया बराबर। चलो आगे क्या है, paid rent expense rupees twenty four hundred on first April twenty twenty for next twenty four months. ओ हो हो, दानवीर आए, दानवीर बोल रहे हैं कि एक अप्रैल दो हज़ार बीस को ही, देखो ये क्या बोल रहा है कि भाई फर्स्ट अप्रैल का दिन है दो हज़ार बीस है, एक साल ख़त्म हो रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी वन, दूसरा साल ख़त्म हो रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी टू, ठीक है। वो बोल रहे हैं कि मैंने ना आज ही चौबीस सौ रुपये भर दिए, कितने साल के, एक साल, दो साल, ठीक है। अरे भाई एक साल के भरे तब तक तो बात समझ में आती है, तुमने दोनों साल के रुपए भर दिए, अब दोनों साल के रुपए इसने भर दिए और पूरे के पूरे एडवांस भर दिए, तो आज की डेट में मैं इसको बोलता हूँ प्रीपेड रेंट। क्या बोलेंगे? प्रीपेड रेंट। कितना प्रीपेड किया? चौबीस सौ, क्योंकि भाई अभी तो एक दिन भी पूरा नहीं हुआ, दिन पूरा होता तो मैं इसको एक्सपेंस मानता, तो मैं इसको क्या मानता? रेंट एक्सपेंस। अब मैं इसको क्या मानूंगा? प्रीपेड रेंट। इसके बारे में हम लोगों ने जर्नल एंट्री में बहुत डिस्कशन किया है, बट यहाँ पे इतना ही डिस्कशन काफ़ी है। तो इसको मैं बोलता हूँ प्रीपेड रेंट। मेरे भाई रुपए कितने गए? आप बोलोगे भाई रुपए तो <clears throat> चौबीस सौ चले गए। अच्छा प्रीपेड रेंट क्या है मेरे लिए? <clears throat> प्रीपेड रेंट है asset, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्रीपेड रेंट, प्रीपेड रेंट है मेरा asset. मेरा प्रीपेड रेंट का asset बढ़ा और मेरा कैश कम हो गया। हुआ टैली? आगे बढ़े, देखो डेप्रिसिएशन ऑन मशीन एट टेन परसेंट क्या होता है? देखो डेप्रिसिएशन का मतलब, डेप्रिसिएशन पे भी एक पूरा चैप्टर है हमारे पास, अभी समझ लेते हैं थोड़ा सा। डेप्रिसिएशन का मतलब होता है कि अगर मैं किसी मशीन को देखो कंटिन्यूअस यूज करता जाऊंगा तो फिर क्या होगा भाई, मशीन की कीमत घट जाएगी। इसका मतलब अगर मशीन की वैल्यू डेप्रिशिएट हो रही है, कम हो रही है, इसको हम लोग डेप्रिशिएट कहते हैं। अगर हमारे किसी asset की वैल्यू, जैसे मान लो बिल्डिंग होता है, लैंड होता है, अगर उसकी वैल्यू बढ़ती है तो हम क्या बोलते हैं, वैल्यू एप्रिशिएट हो रही है। अब बढ़ी तो एप्रिशिएट और घटी तो डेप्रिशिएट। आ गई बात समझ में? चलो भाई, तो यहाँ पर डेप्रिशिएट हो रहा है मशीन दस परसेंट। मशीन कितने की ली थी आपने? सर हमने मशीन ली थी पंद्रह हज़ार की, पंद्रह हज़ार की मशीन ली, तो भाई डेप्रिसिएशन आपका आएगा पंद्रह हज़ार का दस परसेंट, जो कि होता है आपका पंद्रह सौ रुपये, ठीक है। अच्छा पंद्रह हज़ार का दस परसेंट यानी कि क्या होगा, ये तो मेरा खर्चा हो गया, खर्चा हुआ तो मेरे capital में से माइनस करना होगा, माइनस पंद्रह सौ बराबर। तो दूसरी जगह सर कहाँ माइनस होगा, आपने तो कहा था टैली होगा। अरे भाई मशीन की कीमत घटी ना, हाँ तो मशीन में से निकाल दो पंद्रह सौ, क्योंकि मशीन की कीमत घट गई। बात समझ में आ गई? मशीन का पहले जब खरीदा था तब पंद्रह हज़ार रुपये आए थे, हाँ आए थे, पंद्रह हज़ार की मशीन थी। अब, अब उस वैल्यू की, अब उस मशीन की वैल्यू घट गई तो माइनस वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। आगे बढ़े, ऐसा ही एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, थोड़ी प्रैक्टिस होगी। चलो शिवा ग्रोसरी शॉप क्या बोल रहा है? शिवा बोल रहा है भाई कमेंस किया बिजनेस कैश के साथ, कितना कैश था भाई? थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। पहले यहाँ पे लिख देता हूँ कैश, capital में तो capital ही है।
कितना कैश आया भाई? Three lakh fifty thousand. Okay, उसके बाद ये capital है थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, क्योंकि भाई वो capital आया ना, बढ़ गए पैसे। चलो आगे, रेंट आउटस्टैंडिंग पड़ा है दस हज़ार रुपये। देखो मैं ना पूरे साल या पूरे महीने ऑफिस में रह लिया या घर में रह लिया, अब रेंट आउटस्टैंडिंग पड़ा है दस हज़ार रुपये, मैंने भाड़ा चुकाया ही नहीं, तो भाड़ा अगर चुकाया ही नहीं तो ये तो मेरी liability है, तो यहाँ पे लिखना होगा रेंट आउटस्टैंडिंग, और यहीं पर मैं लिखूँगा कितना भाड़ा बाकी है मेरा, दस हज़ार रुपये। एक बात बताओ तो ये मेरी liability बढ़ गई? हाँ बढ़ गई। रेंट चुकाना तो मेरा खर्चा है, चुक रेंट तो मैंने यूज़ तो कर ही लिया घर, तो मेरा खर्चा तो माना जाएगा, मैंने चुकाया नहीं इसलिए वो मेरी liability बन गई, बट रेंट मेरा है तो खर्चा, तो माइनस होगा यहाँ पे capital में से दस हज़ार। क्यों? क्योंकि भाई प्रॉफिट ऐड होता है capital में और खर्चे माइनस होते हैं capital में, एकदम सरल। चलो आगे हो गया tally. Salary paid in advance sixty thousand. अब क्या बोल रहा है कि सैलरी एडवांस में दे दी। अरे एडवांस में दे दी तो हम लोग क्या बोलते हैं इसको? प्रीपेड सैलरी, या फिर आप ये भी बोल सकते हो प्रीपेड एक्सपेंस, एक ही बात, ठीक है। कितने रुपए एडवांस में दे दिए? साठ हज़ार। तो आपके लिए तो asset है, asset बढ़ गया साठ हज़ार। आपने जब सैलरी दी तो पैसे गए, पैसे गए तो माइनस सिक्सटी थाउजेंड। बात समझ में आई? देखो हमेशा दोनों साइड टैली होनी चाहिए। और उसके बाद accrued income rupees seven thousand five hundred. क्या बोल रहा है कि अक्रू हो गई इनकम। इनकम अक्रू होने का मतलब क्या है? मान लो मैंने मेरे दोस्त को एक लाख रुपए उधार दिए दो महीने के लिए, और मैंने उसे कहा देख भाई सात हज़ार पाँच सौ रुपये इंटरेस्ट लूँगा। उसने कहा ठीक है। दो महीने बीत गए, अब मैं तो दो महीने बाद खुश कि मैंने तो भाई पैसे कमा लिए। कितने पैसे कमाए? सात हज़ार पाँच सौ, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो मैंने तो मेरे capital में लिख लिया, हाँ भाई I earned an income of seven thousand five hundred, मैंने पैसे कमाए। मैंने दोस्त को फ़ोन किया, मैंने कहा भाई रुपये दे। वो बोलता है कि दो तीन दिन में दे दूंगा रुपये, और हमें विश्वास भी है कि दो तीन दिन में दे देगा। बट अब भाई बैलेंस शीट में थर्टी फर्स्ट मार्च को मुझे कुछ तो लिखना है। अब मैंने कमाई तो लिख ली सात हज़ार पाँच सौ, तो मैं उस दोस्त का नाम लिख देता हूँ कि भाई दोस्त से पैसे लेने हैं। अब यहाँ पर तो दोस्त का नाम दिया नहीं, तो यहाँ पर आप सीधा सीधा लिख सकते हो अक्रूड इनकम, या आप ये भी लिख सकते हो इनकम रिसीवेबल, ठीक है। मगर क्वेश्चन ने वर्ड अक्रूड इनकम यूज़ किया है तो हम भी अक्रूड इनकम ही यूज़ करेंगे, ठीक है। अक्रू मतलब कि आपने कमा ली है। बात समझ में आ गई? चलो सात हज़ार पाँच सौ यहाँ पे भी आ जाएगा सात हज़ार पाँच सौ। इसका मतलब यही है, देखो अक्रूड इनकम खाली नाम है account का, उसके पीछे वो व्यक्ति खड़ा है जिससे हम लोग को रुपए लेने हैं। बात समझ में आई? चलो उसके बाद क्या है, interest income received in advance rupees four hundred. ओहो, अब तो बोल रहा है कि आपने एडवांस में ही आपको इंटरेस्ट इनकम दे दी किसी ने। भाई एडवांस में ही अगर पैसे मिल जाए तो याद रखना ये हमेशा liability होती है। ऐसे सोचो कि किसी ने आपको जैसे मान लेते हैं कि मैं ट्यूशन पढ़ाता हूँ, ठीक है। अब मुझे एक बच्चा आया और उसने मुझे पूरे साल की फ़ीस आज ही दे दी फर्स्ट डे। अब मुझे उसे पूरे साल क्या देनी होगी, ट्यूशन सर्विस देनी होगी, तो यानी कि वो मेरी क्या बन गया, liability. तो interest income received in advance को हम लोग यहाँ लिखेंगे interest income received in advance. ठीक है भाई, भाई कितने रुपए एडवांस में मिले, भाई चार सौ रुपये मिले। और मिले क्या है, कैश मिला है, तो यहाँ पे भी चार सौ रुपये बढ़ जाएंगे। बात समझ में आई, दोनों तरफ four hundred four hundred add कर दो, खत्म। उसके बाद क्या है, Shiva bought furniture for personal use twenty two thousand. अरे भाई दुकान के लिए खरीदा है क्या? नहीं सर, पर्सनल यूज के लिए ऐसे खरीद सकते हैं क्या दुकान से? नहीं, नहीं खरीद सकते। देखो एक बात सोचो, पर्सनल यूज के लिए आपने कुछ भी किया हो ना, धंधे को कुछ फर्क ही नहीं पड़ता। धंधा क्या सोचता है, भाई शिवा बाईस हज़ार रुपये लेके चला गया गल्ले में से, वो उस बाईस हज़ार का कुछ भी करे, फर्नीचर खरीद, तू बिल्डिंग खरीद, तू घर खरीद, बीवी के लिए गहने खरीद, गर्लफ्रेंड को गिफ्ट दे, या बच्चे के लिए साइकिल खरीद, या दूसरी गर्लफ्रेंड के लिए गिफ्ट खरीदे, उससे बिजनेस को कुछ फर्क नहीं पड़ता। बिजनेस क्या बोल रहा है, भाई शिवा बाईस हज़ार रुपये लेके गया, शिवा ने ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ गले से निकाले और घर ले गया। बात समझ में आ गई? तो भाई हमको ये दो ही बात समझ में आती है कि भाई शिवा कैश निकाल के चला गया बाईस हज़ार, ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ निकाल के लेके गया, और उसके capital में से ट्वेंटी टू थाउजेंड माइनस कर दो, बात हो गई ख़त्म। उसने उस पैसे का क्या किया हमें उससे कोई मतलब नहीं है। याद रहे जब भी पर्सनल यूज़ आ जाए तो capital में से भी पैसे कट जाएंगे और कैश में से भी। बात समझ में आ गई? आगे बढ़े, देखो purchase computer for office use, यहाँ अब कुछ बात की ना, देखो कंप्यूटर खरीदा ऑफिस यूज़ के लिए कितने के लिए, नाइन्टी थाउजेंड, तो ठीक है भाई कैश माइनस हो जाएगा नाइन्टी थाउजेंड से। और क्या खरीदा, कंप्यूटर। पिछले क्वेश्चन में हम लोग ने मशीन खरीदी थी, यहाँ पे खरीदा है कंप्यूटर, कितने का है भाई, नब्बे हज़ार का कंप्यूटर, फिर तो ठीक ही है, नब्बे हज़ार रुपये का कंप्यूटर आया तो ऐड कर देंगे क्योंकि भाई आई है ये चीज़। तो देखो हमेशा टैली होता हुआ दिखना चाहिए, दिख रहा है। उसके बाद क्या है हमारे पास, उसके बाद है took loan from S B I rupees forty thousand, यानी कि भाई चालीस हज़ार रुपये कैश तो आ गए घर में। अब एक बात सोचो, मैं एस बी आई बैंक में गया, ठीक है, मैंने उन्हें कहा भाई लोन चाहिए, उन्होंने कहा कितना चाहिए, मैंने कहा चालीस हज़ार, उन्होंने डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेके मुझे फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ दे दिए। ओके, एक बात बताओ, मेरे चाचा की है क्या एस बी आई कि पैसे नहीं चुकाने होंगे? पैसे तो भाई चुकाने होंगे। पैसे अगर चुकाने होंगे इसका मतलब ये मेरे लिए liability है, यानी कि मैंने जो भी एस बी आई से पैसे लिए, जिसको हम लोग सरल भाषा में कहते हैं लोन लिया है, लोन हमारी क्या होती है, liability. तो हम लोग liability में जाके लिखेंगे लोन, मगर liability के पास तो कॉलम दिख नहीं रहा, अब क्या करें, कहाँ बनाए, liability के पास बना देते हैं एक छोटा सा एसबीआई लोन, एसबीआई का लोन आखिरी कॉलम है, ठीक है। एसबीआई के लोन में जाके लिख दो फोर्टी थाउजेंड। चलो भैया हमारी liability हो गई। बात आ गई समझ में। देखो ये दोनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ अगर हो सके रिवाइंड करके इसको वापस अच्छे से समझ लेना, ठीक है। Thank you so much, that's all for the day.